हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SmartStudy में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 22 करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और सब्जेक्ट है इंग्लिश। ये वर्कशीट 4 october2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet paragraph writing. Let us learn how to write a paragraph. Brainstorm, write everything you know about the topic on a rough sheet on a place. देखो आपको क्या करना है, किसी भी टॉपिक पे एक पैराग्राफ लिखना है, उसके लिए पहले आप रफ शीट पे एक आइडिया ले लीजिए कि आप उसके अंदर क्या-क्या आपकी नॉलेज में है। Opening sentence tell what you are writing about. First sentence जो होगा ओपनिंग सेंटेंस, वो बताएगा कि आप किसके बारे में क्या लिख रहे हैं। Decide your opening sentence. Add the detail on given topic using example. आप अपने एग्जाम्पल्स के साथ में जो भी आप डिटेल देना चाहते हैं उसके बाद आप वो लिखेंगे। Closing sentence is the last sentence of a paragraph. Paragraph का जो क्लोजिंग सेंटेंस होगा वो लास्ट सेंटेंस होगा। It repeat what you want to say in the paragraph. वो क्या करेगा, एक तरह से ये बात बताएगा कि आपने अपने पूरा पैराग्राफ में क्या बताया है। तो देखो यहाँ पे एक, अ, हमें बताया गया कि किस तरह से एक पैराग्राफ लिखते हैं। तो आप घर पे प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे हम समझाएंगे आपको कि किस तरह से लिखना है, लेकिन आप घर पे थोड़ी अच्छी सी प्रैक्टिस कीजिएगा कि पैराग्राफ किस तरह से लिखना है। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया, write a paragraph on the most important person in my life. आपको क्या लिखना है कि मेरी लाइफ में सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन के बारे में आपको लिखना है, the most important person in my life. ये पैराग्राफ है आपको लिखना है। यहाँ पे किस तरह से लिखना है बहुत शॉर्ट में आपको बताया गया है, तो चाहे तो इस, इसी मेथड से लिख दीजिएगा, अदरवाइज आप अपनी लैंग्वेज में लिखिएगा तो वो और भी अच्छा होगा। तो देखते हैं किस तरह से लिख सकते हैं। ओपनिंग सेंटेंस पहले क्या होगा, देखो the most important person in my life is my mother. क्या हो जाएगा, मैं मेरी मदर हो जाएगा ना कि मेरी मदर क्या है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरी लाइफ में ना। उसके बाद क्या है, three reason why it is important. ये देखो ये लाइन यहाँ पे आपको जब आप पैराग्राफ लिखेंगे उस समय पे आपको नहीं लिखनी, लेकिन बताया गया कि कुछ रीज़न दो कि वो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, तो यहाँ पे आप रीज़न देंगे। और लास्ट में क्या लिखेंगे कि, अ, फाइनली आपने क्या इन ये पैराग्राफ के थ्रू आपने क्या बताया कि my mother जो है वो क्या है, is my role model, मेरी रोल मॉडल है, मैं उनका जो जैसी वो है वो मुझे बहुत पसंद है और मैं मेरे, मेरे लिए वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप my mother पे लिख सकते हैं, फादर पे लिख सकते हैं, या अदर कोई और पर्सन है किसी और के बारे में आप लिखना चाहते हैं तो वो लिख सकते हैं। तो आइए देखते हैं किस तरह से होगा। तो देखो जैसे कि फर्स्ट आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे, the most important person in my life is my mother. Mother की जगह आप क्या कर देंगे, my mother. ठीक है, यहाँ पे माई नहीं लिखा गया तो आप एक लिखेंगे the most important person in my life is my mother. मेरी मदर ना, मदर तो ना सीधी किसी की भी मदर नहीं, सिर्फ मेरी मदर। तो आप लिखेंगे the most important person in my life is my mother. यहाँ पे ये लाइन आपको सिर्फ समझाने के लिए बताया गया है, यहाँ पर ये नहीं लिखेंगे आप। अब आगे देखो किस तरह से लिखेंगे। शी, आप क्या लिखेंगे, she is a very loving and caring person. वो क्या है, बहुत ज़्यादा प्यारी और केयरिंग पर्सन है। She Take care of my daily necessity like food and clothes. अब देखो अगर आप फादर के लिए लिख रहे हैं तो आप उसके हिसाब से लिख सकते हैं कि वो मेरी कहाँ पर हेल्प करता है। जैसे कि मैं मदर पर लिख रही हूँ ना, तो आप किसी और पर भी लिख सकते हैं। तो लिखेंगे she take care of my daily necessity like food and cloth. वो डेली की जो चीज़ें होती है ना, मुझे जो डेली चीज़ें चाहिए होती है वो मेरी मदर उन सब चीज़ों का ध्यान रखती है। शी हेल्प एंड गाइड, देखो कुछ भी लिख सकते हैं आप, हेल्प भी करती है मदर, गाइड भी करती है। She help me and guide me, इस तरह से भी आप लिख सकते हैं। थोड़ा सा एक्सटेंड करना होता है, जो हमें पैसेज होते हैं ना उनको थोड़ा एक्सटेंड करके लिखना होता है, तो आप इस तरह से लिख सकते हैं she guide me and help me. आप इस तरह से लिखें, यहाँ पे लिख दीजिए शी गाइड मी। क्या लिखेंगे आप यहाँ पर, देखो इसको हटाते हैं एक बारी, हम यहाँ पे लिखेंगे ये ही कटा के, ही काट के हम लिखेंगे she guide me when I face any problem. जब भी मुझे कोई भी प्रॉब्लम होती है वो मुझे क्या करती है, उस प्रॉब्लम के लिए गाइड देती है कि भाई तुम ये चीज़ करो, ये चीज़ करो। She help me in my study, वो मेरी स्टडी में हेल्प करती है, मेरे होमवर्क में हेल्प करती है, एंड प्लेइंग, और क्या है प्लेइंग। एग्जाम्पल इफ़ एनी, अगर कुछ भी, जैसे यहाँ पे आपको एग्जाम्पल लिखना है तो ये चीज़ आपको यहाँ पर नहीं लिखनी है, ठीक है। ये देखो समझो क्या कहा गया है, जो समझाया गया समझ में आया आपको, पैराग्राफ को किस तरह से लिखना है वो बताया गया। तो आप लिखेंगे she help me in my studies, homework and playing. तो ठीक है, ये चीज़ आपने अपनी मदर के बारे में बता दी। अब लास्ट में क्या लिखेंगे, क्लोजिंग लाइन, यहाँ पे क्लोजिंग लाइन नहीं लिखेंगे, आप लिखेंगे so my mother is role model मेरे लिए, टू मी, या टू मी कर दीजिए यहाँ पे कि मेरे लिए जो मेरी मदर है वो क्या है, रोल मॉडल है। तो so my mother is role model to me, मेरे लिए क्या है, मुझे आई लव माई मदर, आप ये भी लिख सकते हैं आई लव माई मदर. ये लाइन मतलब देखो लाइन आपको ऐड करनी है, जितनी लाइन आप ऐड कर सकते हो उतनी लाइन कर सकते हो, ठीक है। तो देखो ये दो लाइन लिखने के बाद आपका पैराग्राफ जो है वो क्लोज हो जाएगा। तो ये है देखो कुछ आपकी जो पैराग्राफ किस तरह से लिखते हैं। इसके अलावा एक और पैराग्राफ भी दिया गया है, एक बार हम इसको फटाफट रीड कर लेते हैं। सिर्फ फिलिंग द ब्लैंक्स नहीं करना, आपको खुद इसके अंदर एक दो लाइन और भी ऐड करनी है। जैसे कि हमने लिखा कि I love my mother, she is very beautiful भी इसमें ऐड कर सकते हैं आप, कुछ भी चीज़ें चाहे तो ऐड कर सकते हैं। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्या पैराग्राफ दिया गया है। अब देखो नेक्स्ट पैराग्राफ में क्या दिया गया है, देखो नेक्स्ट में क्या कहा गया, now a write a paragraph space between below our planet earth. हमारे अर्थ के बारे में हमको लिखना है, बहुत कुछ इसके अंदर लिखा गया है, कुछ लाइन्स हम ऐड भी कर देंगे। देखो क्या लिखा गया, earth is the most unique, simple नहीं है ना, देखो हम लिखेंगे most unique planet in the solar system. हमारे सोलर सिस्टम में अर्थ क्या बहुत यूनिक प्लेनेट है। It is special because it only planet, star नहीं है, अर्थ क्या है, एक प्लेनेट है वेयर लाइफ एग्जिस्ट, जहाँ पर लाइफ है, सिर्फ अर्थ ही एक ऐसा प्लेनेट है जहाँ पर लाइफ है। It is the third of the eight planet of the solar system, यहाँ पे एट आएगा, नाइन नहीं आएगा। Solar system from the sun, sun से क्या है, अगर हम टोटल एट प्लेनेट हमारे अर्थ पर हैं, है ना, अगर हमारे अर्थ पे प्लेनेट है तो उसमें से कौन सा स्थान है, तो उसमें से कौन सा थर्ड इसका नंबर है, ठीक है। एयर एंड वाटर और लैंड और सोइल, तो क्या आएगा, air and water are present on the earth to make our life possible. हमारी लाइफ यहाँ पर क्यों पॉसिबल है, यहाँ पर हमारी लाइफ पे क्यों पॉसिबल है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अर्थ एंड वाटर है, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया है, there is a water on two third part of the earth. यहाँ पे टू थर्ड पार्ट पर क्या है, वाटर है। That's why it is also called blue planet, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, ब्लू प्लेनेट भी कहा जाता है। Earth is the home of to man, earth क्या है, होम के लिए मैन है एंड अदर लिविंग बींग्स, सभी अदर जो लिविंग बींग्स है उनके लिए भी क्या है, मैन है। We should protect our planet, हमें हमारे प्लेनेट को क्या करना चाहिए, प्रोटेक्ट करना चाहिए, ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। इसमें अच्छे से आपको पैराग्राफ लिखना है, कंफ्यूज नहीं होना। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.